Hi everyone, आप लोग मेरे से अक्सर पूछते हैं कि मैम आपकी स्किन इतनी अच्छी कैसे दिखती है, आप इस एज में भी इतने यंग कैसे दिखते हैं, तो गाईनी पढ़ा पढ़ा के अब मुझे लगा कि थोड़ा सापको स्किन केर का भी बताना चाहिए, जित्ती हुए हैं वहां जाके देख सकते हैं, बट आपको जब तक खुद नॉलिज नहीं होगी, तब तक आप ब्यूटी पालर में जाके क्या करवाऊगे, बहुत से लोग आपको मिस्गाइड भी करेंगे, तो आपको पता होना ची कि आपकी स्किन टाइप क्या है, फिर आपको डेली र हेल्दी रहेगी, आप हेल्दी दिखेंगे, आप यंग दिखेंगे, रिंकल्स कम आएंगे और आपको अच्छा फील होगा सबसे पहले तो आप देखी कि आपकी स्किन कैसी है, वाश करने के बाद या सुभे उटने के बाद, अगर आपको स्किन पूरे दिन, पूरे दिन या फिर सुभे इस्पेशली, आपको बहुत ड्राइ लगती है, स्पेशली ये वाले जो एरियाज हैं, बहुत ड्राइ हो जाते हैं, आपको हसने में भी दिक्कत होती है, आपको यहां पर हल किसे छोटे पर रिंकल्स आने शुरू हो रहे हैं, मतलब कि आपकी स्किन ड्राइ है, कुछ लोगों की स्किन ओईली होती है, उनको स्किन हमेशे यहां पर हमेशे एक यह ओगा, कितना भी वाश कर लेंगे, हमेशे एक शायन होगा, और ऐसी स्किन में पिंपल जल्दी आते हैं, तो पिंपल प्रोन स्किन यानि कि ओईली स्किन, यानि कि आपको यहीं ग्ंपको जल्दी आएंगे, आपको एविन लेक थर्टी फाइफ, उ पहले भी आपको wrinkles आ सकते हैं, तो आपको बहुत ध्यान रखना है, यह वाले जो areas होते हैं, जित्ते भी, जो हमारी smile lines होती होती है, वहाँ पर wrinkles आ सकते हैं, एक होती mixed skin, जैसे कि मेरी है, mixed skin क्या होता है, कहीं से dry है, कहीं से oily है, तो मेरे जो T-zone है, यहाँ पर हमेशे में को pimples आते हैं, इसको T-zone बोलते हैं, इसको T-zone बोलते हैं, इसको T-zone बोलते हैं, यह T-zone बन गया है, तो आइब्रोज से लेकि यह नाक तक, अगर यह वाला area आपका shiny है, आप कुछ भी wash कर लें कि तब आप ड्राइ कर लें अपने आपको आपको बढ़ी आदम face wash करके, scrub कर रहे ह आप कुछ भी कर लें, ना ज्याद़ बहुत oily आ रहे हैं, दोस आद़ ब्लेस्ट पीपल, ना उनको रिंकल्स आते हैं, जिनके की लिदम ही normal healthy skin होती हैं, अब आते हैं कि आपको अपनी skincare के लिए क्या करना चाहिए, और उसके पाद क्या नहीं करना चाहिए, सबसे पहले dudes, आप जो खाते हैं, आप जो पीते हैं, आपके skin पे दिखता है, ये तो सब को पता है, everybody knows that, पानी, hydration के लिए बहुत जरूरी है, पानी के बहुत फाइदे हैं, अगर मैं पानी के फाइदे गिना हो, तो शायद मेरे को पूरा दिन लग जाया बताने में, क्योंकि पानी, obviously, हम आपके cells पानी में रहेंगे, hydrated रहेंगे, हम body के अंदर से कोई tissue भी निकालते हैं, तो इसको पानी में डालते हैं, normal saline में डालते हैं, जिससे कि वो अपना suppled है, dry ना हो जाया, desiccate ना हो जाया, similarly, खुब पानी पीना है, अगर आप में आपको मेक अप निकाल के सोना है, प बार-बार साबुन की जरूत नहीं है, लेकिन आप बार-बार उसको पानी से दो सकते हैं, पानी से दो के पैट ड्राइ करना है, आप रब नहीं करना है, टौवल से लो ऐसे सरब कर लेते, वो नहीं करना है, जिससे आपके skin बिल्कुल भी छिलेगी नहीं, ठीक है, आपको म कम लेना है, अगर आपकी skin खराब हो रही है, तो alcohol वैसे भी कम लेना चाहिए, बट एलकॉल से क्या होता है, डिहाइडरेशन होता है, आपकी body का पानी खीच लेता है, तो जो लोग alcohol बीते हैं, उनको पता हो को सुभी कितना ज्यादा stuffiness लगती है, skin dry हो जाती है, गला ड्रा मैं भी आपके सामने खड़ी हूँ, मैंने sunscreen लगाया हुआ है, क्योंकि मैं lightों के सामने हूँ, मैं studio में हूँ, ये lights भी मेरी skin को खराब कर सकती है, तो आप पूरे दिन sunscreen पहन के रखे, यानि कि उसको अच्छे से, अच्छा से, इतना सारा sunscreen आप भर के ले, और उसको ऐसे करके लगाए, कौन सा sunscreen लगाना है वो आपका dermatologist बताएंगे, आपकी skin type के according, SPF यानि की sun protecting factor, SPF आप देखे, उसमे 30F 50 होना चाहिए, एक अच्छा sunscreen, एक अच्छा moisturizer अगर आपकी skin dry है, oily है तो जादा moisturizer मत करो, अलग-अलग तरी की creams आती है, आपको पाता है, जो main जो brands हम बच concealer में यूज करते होंगे, तो skin type देखकर से पीछे लिखा होता है, कौन सी skin के लिए अच्छा है, वो लगाना है, moisturizer हो गया, toning हो गया, मैं आपको बता दूंगे, toning कैसे करते हैं, then sunscreen हो गया, then आप अगर अपने आपको tan करना चाहती है, बहुत से लोग फेर होते हैं, उनको tan look देती हैं, और थोड़ा सा आपको shine भी देती है, आपको धूप में बैठने की जरूतने tanning के लिए, हालनकि हमारी Indians नॉमली फेर दिखना ज्यादा पसंद करते हैं, tanning नहीं चाहती है, but foreign के जो लोग हैं, जिनमें skin में pigment कम होता है, वो धूप में बैठते हैं, उससे skin cancers हो स enough, तो 6-7 घंटे की नीद बहुत जरूरी है, which is known as beauty sleep, अब आपको क्या नहीं करना है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग साबून या दिन में 3-4 बर साबून लगाना, ये गलत है, बहुत से बच्चे भी एगलती करते हैं, बहुत से teenagers एगलती करते हैं, उनको लगता है मेरी skin क्लियर हो जाएगी, पूरे टम साबून डगरते रहते, साबून बहुत हार्श होता है आपकी skin के लिए, जो लोग PCOD की पेशिंस हैं, जिनकी skin में बहुत oil है, मैं उनको बोलते हैं, आप दिन में अगर दो बर वाश कर रहे हैं, तो आप बार बर एक तो scrub ना करें, स्क्रब करनी है, बहुत हार्श सोप नहीं यूज करना है, अगर oily skin है, तो थोड़ा नीबू वाले जो सोप सोते हैं, जैसे लिरल आता था पहले, अभी भी आता है, उसको आप यूज कर सकते हैं, तो बहुत सारे face wash आ गया, आजकल acne free face wash आ गया, men के जो face wash होते हैं, जिसमें के acne prone skin के के लिए होते हैं, क्योंकि men में आपको पता है, आदमियों में androgen hormone जादा है, तो उनको pimples और oily skin ज्यादा होती है, वहला आप face wash कर सकते हैं, अगर आपको बहुत ज्यादा pimples है, otherwise normal mild face wash जो के दिन में दो बर बहुत है, कोशिश करें के cleansing ज्यादा करें, और ये जो साबून है करें, दूसी चीज़ आप towel से dry करें खुद को, ऐसे रगड-रगड के ने dry करें, सेम चीज़ बालों के लिए भी लग उती है, रगड-रगड के बाल को dry करते हैं, तो उससे आपके बाल डामेज होते हैं, तो skin को रगड़े ना, मैंने जैसे बताया आपको कि आपको alcohol कम लेन करनी है आपको smoking कम करनी है अगर आप smoke करते हैं तो ठेकिए यह हो गया मेली मेल से लिए जो बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं आपके skin में blemishes आनी शुरू है करते हैं प्लस जो मेल्स हैं और शेविंग करते हैं शेविंग भी बहुत ध्यान से करने हैं ठीक है उसके लिए बहुत अच्छे गैजिट्स आ गए तो यह आफ टू बी केफुल इवन लेडी जो शेव करती हैं अपने बाल प्राइवेट पार्ट के एक्जिला के मैं उनको हम एक कहना चाहिए जिसस Onthana चाहिए जिससे के आपकी सiquerखिय कुस्छ सकिना फ्रेंड्ली फूड यानि की जो आप रूटीन में खाते हैं वह कौन से है एक तो होगय किलया कि又 यानली कि डलिया दलिया में कर्बो बहुत अच्छ है healthy carbohydrate है तो इससे आपकी skin अच्छी दिखेगी फिर आगे vitamin A वाले जित्ती भी vegetables है जैसे carrots हो गए यानिकी गाजर हो गया green vegetables हो गई पालक हो गया मटर हो गई जित्ती भी green leafy vegetables है even यह आपका चंदेलिया वगरा जो हमारी राजसान में बहुत मिलता है जित्ती भी green leafy vegetables है plus tomato, tomato में vitamin A, vitamin C बहुत है तो cucumber हो गया, cucumber तो काई लोग ऐसे skin पे लगाते हैं कि खीरा, potato हो गया, aloo, sweet potato हो गया इन सब में अच्छे carbohydrates है जो लोग dieting करते हैं वो normally white चीज़े कम लेते हैं, brown चीज़े ज़्यादा लेते हैं for example brown bread हो गई, brown bread is full grain bread, similarly brown rice हो गया, brown rice आपकी health के लिए भी अच्छा है, आपको एक satisfaction मिलता है कि मैंने चाबल खा लिया और आपको मोटापा भी नहीं चड़ता और वो skin के लिए बहुत अच्छा है, फिर आते है fruits, कौन से fruits खाने से आपकी skin अच्छे होगी, देखा जाए तो सारे ही fruits skin के लिए बहुत अच्छे हैं, क्यूंकि उन सब में पानी बहुत होता है, पानी होता है, साथ में vitamin C होता है, vitamin A, vitamin D सब होता है, तो main जो इस पे सबसे उपर रहेगा, यानि कि संत्रे, संत्रे को आप लगाओ भी सकते हो, लेकिन लगाने से कई पर आपको जलन होती है skin में, तो आप उसका juice बना के पीओ, आप उसको ऐसी खा लो, ऐसी खाने से क्या फाइदा है, ऐसी ही खाने से छिलका उतारके, जब आप उसका fiber साथ में लेते हो, क्योंकि खाओगे तो fiber भी जाएगा, पल भी जाएगा, तो उसको आपको constipation भी कम होगा, जूस पीना चाहते हो, जूस पीलो, लेकिन जूस पीने के लिए आपको कम सकब 4-5 संत्रे निकानने पड़ेंगे, तब जाके 1 glass जूस बनेगा, तो इडिपेंस अपॉन यू आपको क्या से लेना है, या फिर आप mix fruit जूस पीलो, उसके अलावा कौन से fruits हैं, आपल हो गया, आप्रिकोर्स यानि कि आडू हो गया, ब्लूबेरीज हो गई, वाटर मेलन यानि कि आपका तर्बूज हो गया, खर्बूजा हो गया, आम खूब आ रहे हैं, आम से skin बहुत अच्छी होती है, हाला कि कुछ लोगों को pimples भी निकलते हैं, पर यह सारे जितनी भी fruits हैं, बनान के लिए, skin के लिए, आपके blemishes जो dark spots आते हैं, उनको भी हटाने में बहुत फायदा करता है, उसके अलावा vitamin C, vitamin C जो कि मैंने आपको पता है, oranges वगरा में, जितने भी खटे fruit से उसमें होता है, वो आपके skin को repair करता है, healing में काम करता है, यहां तक कि आपका hemoglobin काम होता है, आपको vitamin C देते हैं, साथ में vitamin E, vitamin A के capsules को आप तोड़के अपने skin पे अगर लगाओगे, रात में सोजाओगे, सुभी ओटके दोगे तो आपके skin काफी सपल दिखेगी, तो यह दो-तीन vitamins हैं, जो कि बहुत important है, along with vitamin A, जो कि आपके आपके आँखों के लिए बहुत ığın skin routine को आप चाहे तो noot कर लें, चाहे तो आप इसको bar-bar सूनले, एक बना ले अपना routine के क्या क्या करना होता है, कौन सी छे साथ steps होते हैं, जो आपको करना है, सबसे पहले step होता है क्लीन संच, जो कि मैं रेक्मेंड नहीं करूँगी, अगर हां आपने बहुत ज़्यादा make- पर लगा रखा या बहुत आप ऐसी एट्मोस्फेर से पलूशन हो रहा है आपको साबून के जरू होते हो यूज़ कर ले दिन में एक बार यूज़ कर ले बाकी लिग से कर सकते हैं आप सिंपली दूद से कॉटन में लेकि उसको क्लीन कर सकते हैं दूद के क्या फायदे होते दूद के अंदर होता है लाक्टिक ऐसे जो कि आपके पोर्स को खोलता है और आपकी गंदगी को निकालता है तो आप मिल्क से या फिर नॉमल जो क्लीन जिंग मिल्क आता है जो मार्केट में आते अलग-अलग ब्रैंड्स के आप उससे अपनी स्किन को क्लीन करें सेकिंड होती है toning आप ने देखा होगा आप कहीं भी किसी salon में जाएंगे beauty पालर में जाएंगे तो toning करते हैं toning यानि कि rose water या कोई भी toner जो लोग खुद बनाते हैं वो लगाते हैं astringen से भी बनता है toner क्या करता है आपके skin को tight करता है और आपके skin के जो pores हैं उनको clean करता है तो basically rose water इसमें सबसे उपर रहता है यानि कि गुलाब जल आप कहीं दूप से भी आएंगे आप गुलाब जल लगा लेंगे थोड़ा सा cotton में लेकर आपको बहुत soothing मिलेगा तो basically cleansing के बाद toning toning में सबसे जो easily बनता है वो है rose water मार्केट से नहीं खरीदना चाहते है तो rose के petals लो और उसको mixi में घुमा दो पानी डालके वो आपका बढ़िया rose water बन गया third step आता है toning के बाद serum मैं regularly इतने सालों से अपनी skin पे serum लगा रही हो क्योंकि मेरी skin vitamin dryer side में है तो vitamin c लगाती हूं मैं अब इसमें दो तीन तरीके serums आते है vitamin c भी आता है hyaluronic acid भी आता है या आप अपने dermatology से पूछे किसी में retinol भी होता है जो कि vitamin a का एक derivative है तो उससे क्या होता है अगर आपकी normal skin है या oily skin है तो आप बंद करेगा उनकी जित्ती भी dirt है निकालके उसको एक बढ़िया सपलनेस देगा तो brightness आगी serum लगाने के बाद उसके बाद अगर आपको अंडर आई में bags है तो आप अच्छे ची क्रीम जा गई है उसके बाद आप अपने आपको कुरे दिन हलके से dead cells निकले वोन को निकाल देगा बाद डाट डिपेंड्स कि आपके skin किस टाइब की है कुछ home products हैं जो कि आप regular में यूझे कर सकते हैं जैसे कि बनाना हो गया संतरा हो गया संत्रा हो गया दूध हो गया इन सबके फाइदे में आपको फटा-फट बता दियो साथ में में शहद में होते है एंटि-अ Simmons यह आपकी Skin को bright करता है आप शहद को चाहो तो बेसनमे मिला दो आपश तो चाहो तो चावल के पाउडर में मिला लो तो शहद से आपकी स्किन ब्राइट होती है दूद के मैंने फाइद बता दिए लाक्टिक एसेंड होता है वो आपकी स्किन को क्लीन करेगा और पोर्स को खोलेगा टुमैटोस बहुत से लोग टमाटर को खाते तो हैं ऐसी खाते ह उसके बाद स्किन पे लगाते हैं टमाटर से कहते हैं एक दम बढ़िया एफेक्ट आता है स्किन पे हलका सा हो सकता है जले अगर आपकी स्किन हलकी सी ड्रायर साइड पे है बटू ब्राइटनेस देगा और एक पूरा सोर्स है विटेमिन सी का सिमिलरी एपल साइडर इसको चाहे तो ऐसे अपनी स्किन पे या फिर आपको फेस पैक बना ले साथ में मुलतानी मिट्टी डाले कुछ भी कर ले तो इसे आपको सूधिंग इफेक्ट मिलेगा यह सारी चीजे मैं इसलिए बतार हूँ कि जो लोग मार्केट से नहीं खरीनना चाहते समान यह सारी अगर आपके पास कोई सीरम नहीं है आपके पास कोई मौस्टराइजर नहीं तो कोकोनट ओल कोकोनट ओल सब घरों में होता है आप अपने बालों पे लगाते हैं आप अपनी स्किन प्रेविस को ऐसे राउंड डाउन घुमा के स्वेशी जब बहुत ज़्यादा मेकप लग करते हो आप उसको काट किया आँखों के नीचे लगा तो अंडर आई क्रीम की तरह काम करता है पो टैटो में होते हैं हेल्दी कार्भो हाइट्रेट साथ में आयरन साथ में विटमिन सी क्या करेंगा आपकी फाइन लाइन आज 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 आपके ब्लैमिश को हटाएगा आज आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा एवरी बड़ी चया बचक्नेजर्म होँ चया लिडीज हो जैए सब को अच्छी चाहिए आज किसे होनी वाली ब्यूमारियों से आपको बचाएगा तो वीडियो अच्छा लगाओ तो शेर करिएगा लाइक करिएगा सबस्क्राइब करिएगा चानल को और मुझे फॉलो करिए मेरे सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पे मेरे से परस्नली कंसल करना है तो यह नंबर है आप इस पर वाट्साप करें नहीं तो मेरी वेबसाइट पर जाके मेरे से कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं थांक्यू वेरी मच्छ